ईमानदारी का इनाम। प्यारे बच्चों, एक कहानी सुनो, बड़ी मजेदार। यह कहानी परियों की नहीं है, यह कहानी राक्षस की भी नहीं है। यह कहानी तो है गरीब लकड़हारे की। लकड़हारा खूब मेहनत करता था, दिन भर लकड़ियां काटता और शाम को उन्हें बेचकर अपने बच्चों का पेट पालता। यह लकड़हारा था बहुत सच्चा और ईमानदार। एक दिन एक नदी के किनारे पेड़ पर चढ़कर लकड़हारा लकड़ियां काट रहा था। वह काट काट कर लकड़ियां किनारे पर डालता जाता। अचानक उसके हाथ से छूटकर उसकी कुल्हाड़ी नदी में जा गिरी। अब लकड़हारा परेशान, करे तो क्या करे? उसके पास तो दूसरी कुल्हाड़ी भी नहीं थी। अब शाम को बच्चों को क्या खिलाएगा? सोचकर लकड़हारा बहुत दुखी हो गया। हार कर वह आंखें बंद कर नदी के किनारे बैठ गया और हाथ जोड़कर भगवान से प्रार्थना करने लगा, हे देव, मेरी कुल्हाड़ी लौटा दो। मैं अपनी कुल्हाड़ी नदी से कैसे निकालूं? मैं कुल्हाड़ी के बिना लकड़ियां कैसे काटूंगा? तभी एक चमत्कार हुआ। पानी में से एक हाथ ऊपर आया। उस हाथ में एक सोने की कुल्हाड़ी थी। नदी से आवाज आई, अपनी कुल्हाड़ी ले लो। लकड़हारा आगे नहीं बढ़ा, बोला, यह कुल्हाड़ी मैं नहीं लूंगा, यह मेरी नहीं है। हाथ वापस नदी में चला गया। अब एक दूसरा हाथ पानी से ऊपर दिखा। इस बार उसमें एक चांदी की कुल्हाड़ी थी। नदी से फिर आवाज आई, यह कुल्हाड़ी तो तुम्हारी है। नहीं नहीं, यह कुल्हाड़ी भी मेरी नहीं है, कहकर लकड़हारा रोने लगा। हाथ वापस पानी में चला गया। निराश लकड़हारा वहां से उठने ही वाला था कि नदी से फिर आवाज आई, अच्छा देखो, यह कुल्हाड़ी तो जरूर तुम्हारी ही होगी। इस बार हाथ में एक लोहे की कुल्हाड़ी थी। हाँ हाँ, यह तो मेरी ही कुल्हाड़ी है। खुशी से लकड़हारा कुल्हाड़ी की ओर लपकने लगा। तभी आवाज आई, तुम सचमुच में एक ईमानदार व्यक्ति हो। पानी के देवता तुमसे बहुत प्रसन्न हैं। उन्होंने तुम्हारी ईमानदारी का इनाम ये तीनों कुल्हाड़ियां तुम्हें दी हैं। लकड़हारे ने आगे बढ़कर तीनों कुल्हाड़ियां ले ली। वह बार-बार पानी के देवता का धन्यवाद करने लगा। उसकी आंखों से खुशी के आंसू बहने लगे। तो बच्चों, सुनी कहानी? इस पाठ से यह सीख मिली कि लालच मत करो, ईमानदार बनो, सदैव सच बोलो। ऐसा करने पर ही तो तुम अच्छे बच्चे कहलाओगे।